किसी को कोई कोश्चन हो तो पूच सकता है मैम, मैम ओफलाइन क्लास तो स्टार्ट हो गई है लेकिन जू बच्चे स्कूल नहीं आ पार है उनकी पढ़ाए कैसी होगी राहूल के पापा ने तो साफ मना कर दिया स्कूल आने से अरे, तो उसकी टेंशन मत लो वो अभी भी टीच्मिंट आप के द्वारा हमारे साथ लाइव है शहर शहर गाउ गाउ अब टीचर्स ले रहे हाईब्रेट क्लास टीच्मिंट के यूनिक फीचर्स के साथ तो गुड़ मॉर्निंग रवाधे राधे सुबह का टाइम है और फ्राइडे का है और यह व्लॉग ना में डो बार्ट में डिवाइड करके मतलब दालूंगी तो क्यों होगा ऐसा वो आपको समझा जाएगा तो यह फ्राइडे व्लॉग पार्ट वर्न है तो मैंने मतलब जो भी क्लिनिंग वगरा का है वो काम कर लिया है कप्टे वगरा भी दूल लिये हैं नाना धूना हो गया है मेरा बस पूज़ा कर लूँगी दैन उसके बाद में किचन में चलूँगी तो यहां पर मैं कीचन में आ गई हूँ और यहां पर मैं गाजर का हलवा बना रही हूँ माधरानी को भोग अभी लगाओंगे भी लगाओंगे यहां पर मैंने गाजर को बोईल कर लिया था विदाउट मिल्क कुछ भी इसमें एड नहीं किया है इसके पानी से ही थोड़ा बहुत सॉफ्ट हुआ है और आज मैं न्यू तरीके से इस हलवे को ट्राइ कर रही हूं तो चलिए आप देखते रही है मैं कैसे बनाने वाली हूं और अब भी बनाईएगा इस तरीके से मैं बहुत सारे तरीके से त्राइ करती रहती हूं तो आप विजयो ट्राइ करिएगा और अब हमारे थंदी पहले से थोड़ी सी कम हो गई है क्योंकि दूप निकल रही है लेकिन कोई बहुत ज्यादा निकली हो रही है क्योंकि बहुत तेज हवा चल रही है तो थंद तो बहुत ज्यादा है और मैंने मतलब उपर कपड़े निकल जाना है फिर उसको फैलाना है क्योंकि हमारी जो कहीं से लिकेज हो रही है मतलब थोड़ा का अबी तो हम अच्छा हो जाए फिर आमने मिस्त्री लोगों से बात कर रही है और उसके बाद हम ने भी टाइस लगाने का सोच ने दिवालों में क्योंकि दिवाल में डून नो सीलन कहां से आती है नीचे और पेंट छोटने लगते तो फिर अच्छा भी नहीं लगता रोज मतलब यूनों घर भी गंदा होता है और देखनेवालों को यह यह लगता और टैरिस का भी काम कराना ह है तो बहुत ज़ाता है तो हम ईश नहीं है कि अपना घर घर लेगर नहीं नहीं करता है तो करती थी कि मैं आपको दिखाती अब तो नहीं रहते हैं देवर जी का प्राइमरी में स्रेक्षन हो गया तो चले गया है वदाई हूं और सब्सक्राइब चले गया हैं गाहों पे क्यूंकि आपको पता है करोना आ गया था तो सभी फैक्ट्रियांस बंद हो गई थी तूँ चल leasya घाना इतल यहां पे तो चले में ज्यादा वाते न् individually चलए एक व्यारा पहता जाओं और तो थे खाली देट्व appearance काणी खेल को चलिए। उसकी नहीं एक मिनिदीदाइध कर देंगे एकम करने और शाण हो यह अज़ोटे कर देंगे सिह कर्दिद हैS घाधा खाते है गैह देलेट बिलकुल नहीं खाते हैं तो इसकी भी कर सकते हैं क्योंकि बहुत तारी लोग मुफ्टा नहीं खाते हैं तो अगर चीनी डालते हैं तो आपसमें दूछे को हैं मुझे टालता था हॹै फेलाजर को छूड़ा इसेmost ऑने पानी से मेरे बाबो को यह वाली दाल बहुत पसंद है तो दो ही लोग है खाने वाले तो फिर में क्या दाल सब्जी दोनों बनाओं तो मैं ऐसा बना दूंगी कि दाल सब्जी दोनों का काम कर दे तो चलिए मैं फ्रफर से चढ़ा लेती हूं दाल देन उसके बाद आपसे मिलती हूं तो बस अब यहां पर मैं दाल चढ़ाओंगी पालक पहली मैंने धूल के चौप कर ली भी थी और दाल को भी अपनी धूल के रख लिया वा था क्योंकि मैं प्रिपेर्शन पहले कर लेती हूं थोड़ा सा इजी हो जाता है काना बनाना नहाने धूने के बाद क्योंकि ना मैं कितना भी बचाती हूं बट मेरा जो यह स्लीफ सेना वो थोड़ा बहुत भींगी जाता है तो मैं धूने वाला काम नहाने पहले ही कर लेती हूं सिर्फ थोड़े बहुत बरतन वेगरा जो रहते हैं वही धूलते हैं डाल मैंने अल्र यहां मैं आ गई हूं टैरिस पे और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैं कपड़े दोके आई हूं पानी निकलने के लिए रखी हूं तो यह वाला स्वेटर जो है इसका पानी नहीं निकला था हस्बेंड का था तो मैंने ऐसे फैला के बाल्टी रख दिये जो भी पानी होगा उसमें जाएगा और बाकी जो कपड़े हैं उनके पानी तो निकल गए हैं तो मैं डाल दूंगी और इतना अच्छा धूप लग रहा था ना कि मैं आपसे क्या बताऊं आपको देख के भी लग करा होगा और इस तरीके से दूप में कपड़े जब मैं फैलाती हूं नाने दोने के बाद तो मुझे बहुत अच्छी फीलिंग आती है और मुझे बिल्कुल भी मन नहीं होता कि मतलब मैं नीचे जाओं मेरा मन होता है कि बस ऐसी चट पर टहलती रहूं के के लिए बूख लेंगे तो फाइलली मेरा यहां पे कपड़ा फैल गया है दूब बहुत अच्छी है जाने का मन नहीं है लगिन जाना तो पड़ेगा ही क्योंकि नीचे काम है तो चलिए वापस से नीचे चलते हैं और अपने काम भी लग जाते हैं मैं उपर से आने का बिल्कुल मन नहीं ह आधर इधर उधर कर आए ऐसे होती है मारी मॉर्निंग की लाइफ टाइम की बात करूं तो टाइम हो रहा है 11 का 1120 का इधिंक मैं भी देख लूंगी आप भी देख लेना यह देखो कि 1120 का हो रहा है तो चलिए फट फट से हल्वा बनाके और मातरानी को भोग लगा देते हैं क्योंकि अभी मैंने भी सुबह से कुछ भी चायव अगरा नहीं पिया है तो चलिए भी दिखाती हो आगे तो हमारा जो यह चीनी का पानी गाजर में से सुख गया है अब हम अपन इससे से एर वाट कर रहीं उसका रिव्यू देर में ब्लॉग लंबा हो रहा है तो जब तक मेरा हल्वा रेडी हो रहा है तब तक मैंने सोचा से मैं समय कर रही हूं उसका रिव्यू दे दूं आपको क्योंकि हमको अच्छे सेंपू की तला समेशा होती है हम लेटी शो को क्योंकि हमारा हैर फॉल का प्रॉब्लम रहता ही रहता है कभी सीजन चेंज होता है कभी किसी और रीजन से गर्मियों में भी हम बाहर वगरा जाते हैं तो सनलाइट हमार जादा टूट रहते आई डोंट नो आए और मैं पहुंच जादा परिशान होगे कि जगा जगा से ऐसे खाली से लग रहे थे मेरे बाल पहले से भी बहुत कम है लेकिन तूटने की वज़े से और भी कम हो रहे थे तो मैंने फिर से सोचा कि कोई सेंपू ट्राइब करते हू मैं आपको बताती हूँ पहले में आपको शैंपू दिखा देती हूँ तो शैंपू यहां पे आप देख सकते हैं ममा अर्थ ओनियन शैंपू वित ओनियन प्लांट केरेटीन फॉर हेर फॉल कंट्रोल पैरा मिन सलफेस फ्री है और डर्म लॉजिस टेस्टेड है फॉर ऑल ह टाइपस है और इसके मतलब कॉंटिटी की बात करें तो टू हन्वेड एमेल है और यहां पे नीचे आप देख सकते हैं ब्लू लाइन पे न्यू इंप्रूवड है यानि इंप्रूवड की है पहले से प्राइस की बात करें तो टू हन्रेड फॉर्टीन रूपीज है जो की आपको इसको अप्लाई करना है और इसका जो भी इंग्रेडंस है वो भी मेंशन है या पे क्या-क्या चीज़े इसमें पढ़ी हुई है तो आप अराब से इसको पढ़ ले और उपर भी दिया है सलफेट फिस एम्पू जैनिटील क्लीनेस नरीज है रिडियूश हैर फॉल यानि यह आपके जो है बालों को नरीश करेंगे और आपके जो रूट है ना उनको भी मजबूत करेंगे और आपके हर फॉल को कंट्रोल करेंगे और यह जो भी हामफूल कैंकर्स है उनसे फ्री है और प्राइज भी मुझे लगता है कि ठीकी है क्वांटिटी के हिसाब से self-live के तो इसको यूज़ करते मुझे 3 week हुए हो है एंद वीक में टू टाइब हेर वौश करती हुँ सो हाँ definitely मेरे hair fall बें control हुआ है मेरा hair fall जैसे मैं पहले hair wash करती थी उसमें भी मेरे बहुत सारे hair जाते थे बट अभी नहीं जा रहे है ह hall और कॉम करने में भी नहीं स्वाइन पर आप गए बाल कम जा रहे हैं और हेयर वाष मैभी कम जा ball बेदं אז तो आहिक以前 सेंपो को जरूरी ऊसे आपको डपना सेंपो को में एक आतर रेक जाम करें और प्लीस मुझे कंविorkडम करके बताओ कर एंja तो चलिए अब चलते हैं वापस से कीचन में और अपने हलवे का देखते हैं मतलब क्या है कंडिशन और जो भी है वो आपको बताते हैं यहां पर आप देख सकते हैं मैंने कितना मतलब इसको मोटे मोटे में इसको चौप किया था आयन कूकर में दिखाया ही था सब कुछ आपको और यहां पिर सिर्फ मैंने यू नो यह मतलब 200 ml दूध लिया हुआ है बस इसमें और आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा लग रहा है ना इसका लुक बुझे तो अभी बहुत अच्छा लग रहा है तो आप भी इस तरीके से जरूर ट्राई कीजेगा आपका कम मतलब दूध और खी वेगरा इन सब में आपका बहुत टेश्टी हलवा तैयार हो जाएगा क्योंकि हम जब डेली में मतलब कोई चीज बनाते हैं तो सोचते हैं कि वो हैल्दी हो और ज़्यादा हम यूनो तेल घी यह सब नहीं खाना चा कितना कम दूध या कम इंगेड़ में इतना टेश्टी हलवा बनके रेड़ी हो रहा है तो इस मूमेंट पे हम या पे एड़ करेंगे देशी घी और यह भी मैं बहुत जादा नहीं एड़ कर रही हूं इतना ही एड़ कर रही हूं सॉरी इसको हम अच्छे से विक्स कर देंगे जिसे हमारी पूरी कढ़ाई जो है वो साफ हो जाए घी डालने से ना कढ़ाई पूरा जो हलवा है वो छोड़ देगा ओके तो चलिए फिर मिलती हूं अभी तो फाइनली हमारा हलवा बनके रेड़ी हो गया है तो चलिए हम सुरी इसको हम ल़द पूरी दो हमारी थी उन अभी तो आट है